Maharashtra सरकार ने बुधवार को हुई कैबिनेट बैठक में कई बड़े फैसले लिए हैं। शिंदे कैबिनेट ने अहमदनगर जिले का नाम बदलकर अहिल्यानगर कर दिया। इसके साथ ही Maharashtra कैबिनेट ने 8 mumbai रेलवे स्टेशनों के नाम बदलने का भी फैसला किया है। Maharashtra कैबिनेट ने फैसला किया है कि ब्रिटिश काल के नाम वाले स्टेशनों के नाम बदल दिए जाएंगे। इसके साथ ही कैबिनेट ने उत्थान और विरार के बीच समुद्री लिंक बनाने को भी मंजूरी दे दी है। कैबिनेट के लिए लिए गए फैसले में जम्मू Kashmir के श्रीनगर में Maharashtra भवन बनाने के लिए 2.5 एकड़ जमीन खरीदने का फैसला भी शामिल है। गौरतलब है कि इसके लिए बजट प्रस्ताव Maharashtra विधानसभा के लिए पिछले बजट सत्र में राज्य के बजट से पहले ही किया जा चुका था। वहीं आपको बताएं कि अहमदनगर का नाम बदलने की मांग लंबे समय से चल रही थी। साल 2022 में भाजपा विधायक गोपीचंद पडलकर ने तत्कालीन सीएम उद्धव ठाकरे को पत्र लिखकर जिले का नाम बदलकर अहिल्यानगर करने की मांग की थी। उन्होंने पत्र में कहा था कि अहमदनगर रानी अहिल्या देवी होलकर का जन्म स्थान है, इसीलिए अहमदनगर शहर का नाम बदलकर अहिल्यानगर करना रानी अहिल्या देवी होलकर का सम्मान करने जैसा है। मुख्यमंत्री को भेजे पत्र में पडलकर ने लिखा था कि यह सिर्फ उनकी मांग नहीं है, बल्कि लोगों की भावना है कि अहमदनगर का नाम अहिल्यानगर हो। उन्होंने कहा कि जब मुगल सैनिक हिंदू मंदिर गिरा रहे थे, तब अहिल्या देवी होलकर ने उनका पुनर्निर्माण कराकर हिंदू संस्कृति को बचाया था, इसीलिए वह हर हिंदू के लिए आदर्श है। शहरों का नाम बदलकर क्रमशः छत्रपति शिवाजी नगर और धाराशिव कर दिया था। महाविकास अघाड़ी सरकार की पिछली कैबिनेट बैठक में औरंगाबाद का नाम बदलकर संभाजीनगर कर दिया गया था, लेकिन शिंदे सरकार ने इसे छत्रपति शब्द जोड़ा था।